नमस्कार साथियों, आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से बिहार के बाहर बिहार के जिन बेटियों का विवाह हो चुका है उसके आरक्षण से रिलेटेड बात करने वाले हैं। यह समाचार समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी के तहत प्राप्त की गई है और वह समाचार पत्र जिसमें क्या विशेष रूप से चर्चा की गई है, अंततः हम लोग उस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले उस समाचार पत्र का जो मुख्य अंश है उसको हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं। सामान्य प्रशासन विभाग के निर्देशानुसार अब बिहार के बाहर जिन बेटियों का विवाह हो चुका है, यानी कि बिहार से बाहर अन्य प्रदेशों में जिन बेटियों का विवाह हो चुका है, उन्हें भी बिहार सरकार अनेक प्रकार की नौकरियों में आरक्षण का लाभ देगी। बिहार सरकार के ताज़ा फैसले के आधार पर, यानी करेंट अपडेट के आधार पर अब नौकरियों में उन महिलाओं को आरक्षण से वंचित नहीं किया जा सकता है। पति नहीं, पिता का ही निवास प्रमाण पत्र के आधार पर उनका जो निवास प्रमाण पत्र बनेगा वही अनुमान्य होगा। प्रायः ऐसा देखा जाता है कि बिहार में जिन बेटियों का विवाह अन्य प्रदेश के पुरुष के साथ हो गया है, तो वह प्रदेश जहाँ पे उनके पति हैं तो उनके आधार पर ही उसका पता और निवास प्रमाण पत्र निर्गत किया जाता है। तो वैसी स्थिति में बिहार में नौकरियों में उन महिलाओं को वंचित किया जा रहा है। ताज़ा फैसले के अनुसार से बिहार सरकार का जो ताज़ा फैसला आया है उस आधार पे अब उसे बिहार की नौकरियों में वंचित नहीं किया जाएगा और उसका जो निवास प्रमाण पत्र बनेगा, यानी कि जो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट प्राप्त होगा, वह पिता के आधार पर ही बनाया जाएगा और वह अंचल कार्यालय से जारी किया जाएगा। तो बिहार में आरक्षण की स्थिति किस प्रकार से है उसको भी हम लोग यहाँ से समझते हैं। बिहार महिला आरक्षण की जो स्थिति है तो वह 33% का आरक्षण मिलेगा उन महिलाओं को, और वह मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज के नामांकन के समय में 33% का आरक्षण दिया जाएगा। फिर 35% का भी आरक्षण उनके लिए प्रावधान किया गया है उन महिलाओं के लिए, तो वह बिहार सरकार के सभी नौकरियों में, यानी बिहार सरकार की जितनी भी नौकरियां होगी उसमें 35% का आरक्षण उन महिलाओं को दिया जाएगा। उसके बाद दूसरे स्थान पे हम लोग इसको समझ लेते हैं जिसमें 35% आरक्षण की ही बात कही गई है कि दूसरे तमाम तरह के शिक्षकों की नियुक्ति में, यानी कि शिक्षक की जो नियुक्ति होती है उसमें भी 35% का आरक्षण होगा और इसके साथ साथ 50% का भी आरक्षण दिया गया है। तो जिसमें कक्षा यानी कि क्लास वन टू फाइव यानी कि एक से पाँच तक के जो शिक्षक बहाली होती है उसमें भी 50% का आरक्षण का प्रावधान रखा गया है और यह ताज़ा फैसला है। और इसके साथ साथ 50% का जो आरक्षण होगा वह पंचायती राज व्यवस्था और नगर निकाय चुनाव में 50 प्रतिशत का आरक्षण दिया जाएगा। तो वही बातें यहाँ पे बोर्ड पे अंकित की गई है, जिसे फिर से हम लोग पुनरावृत्ति कर लेते हैं। यह जो 33 प्रतिशत का आरक्षण है तो मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज के नामांकन में, यानी कि जब एडमिशन होगा उन महिलाओं का तो 33 प्रतिशत का वहाँ भी आरक्षण होगा और बिहार की महिला को भी, बिहार के जो लड़कियाँ हैं उनको भी 33 प्रतिशत का आरक्षण होगा और निवास प्रमाण पत्र पिता के आधार पर ही बनाया जाएगा। 35 प्रतिशत के आरक्षण में बिहार सरकार की सभी नौकरियां, यानी बिहार सरकार की जितनी भी नौकरियां होती है उसमें 35 प्रतिशत का आरक्षण उन महिलाओं को जो बिहार से बाहर विवाहित हुई है उनको भी आरक्षण दिया जाएगा पिता के निवास प्रमाण पत्र के आधार पर। और उसके बाद दूसरे तमाम तरह के शिक्षकों की नियुक्ति, यानी कि जो भी शिक्षकों की नियुक्ति है वन टू फाइव को छोड़ दिया जाए तो उसमें भी आरक्षण का लाभ दिया जाएगा उन महिलाओं को भी, और बिहार की जो महिलाएं हैं या तो जो लड़कियां हैं उनको तो दिया ही जाएगा। उसके बाद 50 प्रतिशत के आरक्षण की बात कर लेते हैं तो इसमें कक्षा एक से पाँच तक यानी क्लास वन टू फाइव तक के शिक्षक नियुक्ति में 50 प्रतिशत का इसके लिए स्पेशल आरक्षण की बात कही गई है। उसके बाद पंचायती राज संस्था में यानी कि पंचायत चुनाव में 50 प्रतिशत का आरक्षण और साथ साथ में नगर निकाय चुनाव में भी 50 प्रतिशत का आरक्षण दिया जाएगा। इसके बाद हम लोग वह जो पेपर है जिसमें यह समाचार छपी है उसको भी हम लोग संक्षेप में अध्ययन कर लेते हैं। उसमें विशेष रूप से बताई गई है आरक्षण से संबंधित पत्र है जिसकी तिथि तीन नौ दो हज़ार बाईस है, जिसे आप बगल में देख सकते हैं। पति नहीं पिता का पता बनेगा निवास प्रमाण पत्र का आधार, बिहार के बाहर ब्याही बेटियों को भी आरक्षण का लाभ मिलेगा। सामान्य प्रशासन विभाग ने जारी किया है निर्देश और इसमें उसी प्रकार की बातें जिसे हम लोग पहले चर्चा किए थे वही अंकित की गई है। और यहाँ पर अंचल कार्यालय जारी करेगा निवास प्रमाण पत्र उन महिलाओं का। उसके बाद बिहार महिला आरक्षण किस प्रकार से है यहाँ पे दिया हुआ है, जिसकी हम लोग चर्चा शुरू में ही कर चुके हैं। आप इसको सावधानी से पढ़ सकते हैं। और भी कुछ इसमें यहाँ पे दिया हुआ है जिसे आप पढ़ करके समझ सकते हैं। बस आज के वीडियो में हम लोग इतनी ही चर्चा करने के लिए उपस्थित थे। Thanks for watching, good bye.